दोस्तों आज हम HCF और LCM के क्वेश्चंस करेंगे और ये सारे क्वेश्चंस एसएससी जीडी के एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस है। तो देखोगे यहाँ जो पहला जो क्वेश्चन है, यहाँ दिया हुआ है क्या कि 108 और 198 का HCF ज्ञात कीजिए, ठीक है। और ये चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हमें फाइंड क्या करना है, HCF फाइंड करना है। तो देखोगे यहाँ नंबर क्या दिया हुआ है, 108 है और यहाँ दिया हुआ है 198 है। तो देखोगे अब 108 और 198 अगर हम ऑप्शन से देखें तो सबसे पहले ये चेक करेंगे कि क्या ये 12 से ये डिवाइड हो रहा है, ये दोनों नंबर क्या 12 से डिवाइड होगा। तो देखोगे 12 से अगर इसको डिवाइड करोगे तो ये तो डिवाइड हो जाएगा, बट 12 से इसको डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड होने वाला नहीं है, तो ये तो होने वाला नहीं है। तो 18 से चेक करते हैं तो 18 चेक ये चला जाएगा और 18 के टेबल में 11 बार में ये भी जाएगा, तो ये तो जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसको भी आप चेक कर लो तो देखोगे यहाँ दिया हुआ है क्या, 34 है, तो 34 के पहाड़ा में तो ये तो आने वाला नहीं है, और जब ये नहीं आने वाला है तो ये तो होने वाला नहीं है, ठीक है। उसी तरह से देखोगे यहाँ 98 है तो 98 के टेबल में ये तो आने वाला नहीं है, तो ये भी नहीं होगा, यानी आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। यहाँ दिया हुआ है क्या कि 12 और 16 के HCF और LCM का योग ज्ञात करिए, ठीक है। तो देखोगे सबसे पहले हमको इसको फाइंड क्या करना होगा, यहाँ 12 है और यहाँ 16 है, तो इन दोनों का हम सबसे पहले फाइंड करेंगे, HCF फाइंड करेंगे। तो देखोगे HCF क्या हो जाएगा, तो इसका फैक्टर हम फाइंड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका फोर इंटू थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और इसको लेते हैं तो फोर इंटू फोर, फोर फोर जा ये हो जाएगा 16, ठीक है। तो देखोगे कॉमन क्या आ रहा है, 4 आ रहा है ना, तो HCF हो जाएगा 4 और LCM फिर क्या हो जाएगा, तो देखोगे ये जब कॉमन आ रहा है 4 तो ये तो 4 तो होगा ही, और साथ में यहाँ पे देखोगे यहाँ 3 है और ये 4 है, तो इन दोनों को भी हम क्या करेंगे आपस में इस तरह से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो ये फिर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 12, बारह चौका अड़तालीस, यानी 48 हो गया। अब आपसे पूछा क्या है कि HCF और LCM का योग, तो इन दोनों को हम क्या करेंगे प्लस कर देंगे, यानी 4 प्लस 48, ये फिर कितना हो जाएगा 52। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा 52 होगा। ऑप्शंस में देखोगे ऑप्शन नंबर हो जाएगा फिर फर्स्ट करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ दिया हुआ है कि 35 और 42 के LCM को 32 और 40 के HCF से भाग करें। तो सबसे पहले इन दोनों नंबर का हम LCM फाइंड करेंगे और फिर उसके बाद इन दोनों नंबर का हम HCF फाइंड करेंगे, उसके बाद हम फिर डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे 35 से है, 35 को लिख सकते हैं सात गुना पाँच, सात पाँच पैंतीस हो गया, और ये 42 के लिए हम लिख सकते हैं सेवन इंटू सिक्स, ये 42 हो जाएगा, ठीक है। तो देखोगे अब इसके लिए हम LCM फिर फाइंड कर लोगे यहाँ पे, तो देखोगे ये तो कॉमन है, है ना, तो ये 7 हो गया। अब बाकी जो बच गया इन दोनों को भी हम लिख लेंगे फाइव इंटू सिक्स, ठीक है यहाँ तक। तो ये फिर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 30 और इसको इंटू करोगे तो 210 हो जाएगा, क्लियर है। अब इन दोनों नंबर का हम फिर क्या करेंगे, HCF फाइंड करेंगे, किसका, 32 और 40 का। तो देखो आठ के पहाड़ा में जाएगा एट फोर जा हो गया थर्टी टू और ये हो जाएगा एट फाइव जा हो गया फोर्टी, ठीक है। तो एच सी एफ तो हमारा कॉमन वाला पार्ट आएगा, ये हो जाएगा एच सी एफ, यानी एच सी एफ हो जाएगा फिर एट। अब इन दोनों का हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो इस तरह से हम डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो डिवाइड करोगे तो ये फिर कितना आएगा, इसको कैंसिल करेंगे तो ये दो बार में जाएगा सोलह और ये जो हो गया आपका पचास और ये हो गया सिक्स फोर्टी एट पॉइंट, उसके बाद टू लगाएंगे तो देखोगे आंसर हमारा यहीं से आ गया ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू अभी तक हमें मिला, ठीक है। ऑप्शंस में देखोगे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री ये नहीं होगा, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट वन ये नहीं होगा, यहाँ तो सिक्स ट्वेंटी सिक्स दिया हुआ है ये भी नहीं होगा, तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट टू एक ही दिख रहा है ऑप्शन में, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा फिर डी करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ बोल क्या रहा है, बत्तीस और चालीस का LCM एक्स के वर्ग से नौ कम के बराबर है, तो एक्स का मान ज्ञात करें। वो भी कैसा नंबर लेना है, धनात्मक संख्या, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बत्तीस और चालीस का LCM फाइंड करेंगे, ठीक है। तो देखो भी ये जाएगा आठ के पहाड़ा में चार बार, ये जाएगा पांच बार, तो अब यहाँ पे एक कॉमन हो गया एट, हमें फाइंड करना है LCM, तो ये एट इंटू ये फोर इंटू फाइव, ठीक है यहाँ तक। तो ये फिर कितना हो गया, ये हो गया आपका ट्वेंटी, ये हो गया इंटू करोगे वन सिक्सटी, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखोगे वन सिक्सटी दिया हुआ है एक्स के वर्ग से नौ कम है, है ना। तो इस नौ को इधर लेकर आओगे तो one sixty nine is equals to x square, और वन सिक्सटी नाइन कितने का स्क्वायर होता है, बोलोगे तेरह का स्क्वायर होगा। हमें तो चाहिए क्या, धनात्मक संख्या, तो एक्स बराबर हो जाएगा प्लस तेरह। ऑप्शंस में देखोगे ऑप्शन नंबर हो जाएगा फिर डी करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे क्वेश्चन नंबर फाइव, दो संख्या का अनुपात दे दिया हुआ है तीन अनुपात पांच, यदि इन संख्याओं का LCM दे दिया हुआ है दो सौ चालीस, तो दो संख्याएं क्या है। इजी क्वेश्चन है। तो देखोगे यहाँ दिया हुआ है LCM दे दिया हुआ है दो सौ चालीस, ये नंबर किस में दिया हुआ है, ये रेशियो में दिया हुआ है ना, तो इसका HCF अगर हम ले ले एक्स, ठीक है, तो हमारा जो नंबर होगा वो क्या होगा, एक हो जाएगा थ्री एक्स, दूसरा हो जाएगा फाइव एक्स। यहाँ तक तो क्लियर है। तो देखोगे फॉर्मूला होता है ना एक, product of two number is equals to H C F into L C M, तो into H C F is equal to इन दोनों नंबर का इस तरह से प्रोडक्ट, ठीक है। तो देखो ये एक्स एक्स गया, अब ये एक्स का वैल्यू फिर क्या मिला, दो सौ चालीस डिवाइड बाई ये हो गया फाइव इंटू थ्री, ये तीन से गया, ये हो गया आपके कितनी बार में आठ, और ये जीरो। अब इसको काटोगे तो ये जाएगा आपका सोलह बार में, तो संख्या क्या हो जाएगा, इस सोलह से यहाँ इंटू कर देंगे और इसी सोलह से यहाँ इंटू कर देंगे, संख्या मिल जाएगा। तो सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा और सोलह पचे हो गया अस्सी, यानी जो संख्या होगा फोर्टी एट और एट्टी हो जाएगा। ऑप्शंस में देखोगे ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी करेक्ट। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके।